नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में भीया जहां पे मैं आप लोगों से बात करने वाल एक लॉंग टम इंवेस्टमेंट के बारे मैं दोस्तों जब कभी भी बात निकलके आती है लॉंग टम इंवेस्टमेंट के बारे में तो सबसे पहले हमारे दिमाग में एक चीज आती है वो है पब्लिक प्रॉबिडेंट फंड अब दोस्तों यहां पर कुछ टैम पहले से साइमेंटेनियसली आपने देखा होगा कि रेट निरंतर बढ़ती रहेगी और या फिर यह थोड़ा सा अच्छा rate of interest भी हमें देंगे आज की इस वीडियो के माध्यम से हम यह नहीं सारी की सारी चीजों पर देखेंगे बात करेंगे सारी की सारी चीज़े समझने की कोशिश करेंगे सबसे पहले दोस्तों अगर मैं बात करेंगे उस rate of interest के पर किसी भी प्रकार का कोई भी टैक्स आपको देखने को नहीं मिलता यह टेक्स फ्री अमांट होता है अब दोस्तों यहां पर बात निकल के आपके मन में यार योगी कि पब्लिक प्रविडेंट फंड अकाउंट को लोग खोल सकते हैं तो दोस्तों यहा सकता है ओसकता है बैंग रृदिद या उत्तर प्रद्य से आप कहीं से भी आप है इस पॉश्ट असकार से या फिर अि Wirśmy की सरकार से आफिक वंडिया कर सकते हैं बहुत ही सिंपल से दोस्तों यहाँ पे जैसे ही आप ब्रांच में विजट करेंगे चाहें पोस्ट ओफिस किया किसी भी बैंक की सिंप्ली आपको बोलना है कि मुझे एक पब्लिक प्रॉबिडेंट फंड अकाउट ओपन करना है और वहाँ पे वो फॉर्म फिल करने के लिए देदेंगे आपको उस फॉर्म के अंदर आपको सारी की सारी कंडिशन फिल करनी है कि कितने आपने पैसे जमा करा रहे है परवन्त जैसे कि मैंने आपको बताया कि 500 रुपे मिनिमम आपकर आ सकते हैं maximum एक financial year के अंदर डेट लाग रुपे भी आप इसके अंदर जमा करा सकते हैं वो आपके उपर depend करता है अब दोस्तों बात यह निकलके आती है इसके अंदर के यहाँ पे जो public provident fund है यहाँ पे rate of interest कितना मिल रहा है तो rate of interest दोस्तों अभी का जो rate of interest है वो 7.9% है पहले इसके अ rate of interest थोड़ा सा अच्छा मिलता था मैं आपको बताओं लास्ट यह जो rate of interest मैंने आपके देखा था 7.3% का देखा था जिसे अभी घटा करके 7.9% कर दिया गया है लेकिन दोस्तों prediction यह लगाई जा रहा है कि public provident fund के अंदर जो rate of interest है वो बहुत ही जल्दी बढ़ जाएंगे क्योंकि अभी यहां पर जो rate of interest है 7.9% का है जिसे बढ़ा करके 8.5% यह 8.7% भी किया जा सकता है क्योंकि अगर मैं बात करूँ दोस्तों सुकन्या समरिदी जोजना के अंदर अभी जो rate of interest चल रहा है वो 8.6% का चल रहा है तो इसी से prediction यह लगाई जा रही है कि public provident fund के इसके लगा दोस्तों बात निकल के आती कि कौन लोग इस account को नहीं खोल सकते तो दोस्तों मैं आपको बता देता है तो अगर आप NRI है अगर आप HUF है तो इस account को नहीं खोल सकते उनके लिए तरह तरह की दूसरी skim चलती रहती है बहुत ही जल्दी मेरे channel के उपर आपको ऐ extend किया जा सकता है जो कि मुझे सबसे अच्छी बात लगती है अब let's suppose दोस्तों retirement planning आप कर रहे हैं अगर retirement planning कर रहे हैं तो आप जा सकते हैं अटल पेंशन योजना की तरफ जा सकते हैं NPS की तरफ जा सकते हैं या किसी भी जगा से कोई भी retirement plan ले सकते हैं तो दोस्तों यहां पे public provident fund आपको किस तरीके से मदद करेगा retirement को plan करने में let's suppose दोस्तों अभी आपकी उमर है 20 साल अगर आपकी उमर 20 साल है और आपने 1000 रपे आप जमा कराना स्टार्ट करते है public provident fund के अंदर तो यहां पे आप देखेंगे कितना पैसा आपने जमा करा दिया पूरे के पूरे जैसे कि मैंने आपको बताया अभी आपकी उमर 20 साल है तो आप 15 साल के अंदर तो retirement नहीं लेंगे यानि 20 साल के बाद जो 15 साल को जाएंगे तो आपकी उमर 35 साल की होगी आप और 15 साल के लिए इसको extend कर सकते हैं क्योंकि यहां पे जैसे कि मैंने आपको बताया पांच-पां कितने की maturity आपको मिलेगी आप यह खुद देख सकते हैं इसके अलावा दोस्तो आप अभी 50 साल में भी retirement नहीं ले सकते नहीं लेंगे मुझे पता है क्योंकि 50 साल के बाद भी हो सकता है आप काम करने लाइक है या आप काम करेंगे तो वहां पे 5 सालों के लिए और extend कर दीज यहां पे क्या आप public provident fund के अलावा कोई ऐसी scheme है जहां पे आप इतना पैसा gain कर सकते हैं यहां पे दोस्तो चक्रवरती व्याज आपको देखने को मिलता है compounding interest आपको देखने को मिलता है तो यह है तरीका अब दोस्तो बात कर लेते public provident fund के फायदों की अब दोस्तो इसी period के दोरान कभी भी आपको अगर पैसे की जरुवत परती है तो वहां पे आप 90% OD ले सकते हैं जो कि किसी दूसरी scheme में नहीं मिलेगा आपको इसके लावाद दोस्तो कम दस्ता विज़ो के अंदर आप इसको खोल सकते हैं long term investment है किसी भी तरीके से market से link नहीं है कि आपको नुकस हो जाएगा मैं किस तरीके से पैसे को गेन करूंगा तो यहां पे किसी भी प्रकार की कोई भी चिंता करने की आपको जरूवत नहीं है किसी भी प्रकार से market से link नहीं है तो दोस्तों यहां पे यह है मेरा point public provident fund को ले करके दोस्तों कभी भी public provident fund यानि कि भविश चनिती घा आप से करके बताई है आने वाले time के अंदर आपको भी यह पता है कि market उपर ही जाएगा नीचे नहीं जाएगा तो public provident fund के अंदर जो rate of interest आपको मिलेगा वो जादा ही मिलेगा और वहां पे जितना भी पैसा आपको मिलेगा वो tax free होगा जो भी interest आपने गेन किया उसके कोई tax नहीं देना पड़ेगा आपको इसके अलावाज जो भी आपका पैसा है उसके उपर वो कोई under section 80C के तैस में tax की रिबेट भी आपको मिलती रहेगी एक financial year के अंदर डेढ़ लाक रुपे तक के लिए तो दोस्तों ये थी पूरी की पूरी information उम्मीद करता हूं वीडियो आ लाइक कीजेगा अगर आपके मन में अभी भी कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर कि कमेंट करना मत बूलेगा अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं आज हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो आपको मैं बता दू दोस्तों हम आपसे ऐसे ही किसी इंट्रस्टिंग वीडियो में तब तरह के लिए गुडबाई टेक केर जैहिंद